हे गाइस, कैसे हो आप लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast classes YouTube channel पे। आ, दोस्तों ये मैं भी जानता हूँ और आप भी जानते हो कि आप लोग का बोर्ड एग्जाम दो हज़ार तेईस के लिए पूरा का पूरा इंग्लिश का पेपर पैटर्न बदल दिया गया है और इससे रिलेटेड मैंने आपका मॉडल पेपर भी डाल चुका है चैनल पे, आप जाकर उन्हें देख सकते हैं। ठीक है, कई बार मैंने मॉडल पेपर की वीडियो बना चुका है और उसमें क्लैरिफाई भी कर चुका है कि आप लोग का बीस मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इंग्लिश में कैसे आएगा। उसी के क्रम में अभी जो आप ये स्क्रीन पे देख रहे होंगे ये दो हज़ार बाईस का आप लोग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। ठीक है, दो हज़ार बाईस का पेपर है आ, क्लास टेंथ का, जिसका कोड है आठ सौ सत्रह ए के। इसमें जो ग्रामर सेक्शन के पांच ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है उसे सॉल्व करेंगे। देखो जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे ग्रामर सेक्शन वाले उनको सेम टू सेम इस साल भी कैरी किया है, उसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ है। चेंजेस कितना कैसे हुआ है आप वो जाकर जो न्यू पैटर्न पे मॉडल पेपर है मैंने उसको डाल रखा है चैनल पे, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में ये जितने भी ग्रामर सेक्शन वाले क्वेश्चन हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे। बाकी इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आप लोग के ग्रामर सेक्शन में क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं, ठीक है, और उसको सॉल्व कैसे करें, कुछ चीज़ें आप सीख भी लोगे। तो चलो बिना टाइम वेस्टिंग के मैं इन क्वेश्चन को सॉल्व करा देता हूँ। बाकी आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो आ, देखो जो आप लोग का पेपर था उसका मैं यहाँ पे आ, ये फोटो कॉपी निकाल लिया हूँ ताकि बताने में आसानी रहे। आप लोग देख सकते हो। इसको थोड़ा मैं आपको जूम कर कर दिखाता हूँ, जूम करना चाहूँगा ज़्यादा बेटर रहेगा। देखो यहाँ आठ सौ सत्रह ए के ये कोड है, इसको चलो हम लोग सॉल्व करते हैं। ठीक है, देखो ये आप लोग का सेक्शन सी के अंतर्गत ग्रामर का ये सेक्शन है। ठीक है, और इसमें जो देखो जो क्वेश्चन क्या है कि choose the correct option to answer the following question, और पाँच गुणे एक इक्वल टू पाँच लिखा है, नहीं पांच क्वेश्चन है आप लोग के एक एक नंबर के ऑब्जेक्टिव टाइप के। तो चलो सबको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला इसमें प्रश्न है, आप लोग देख सकते हो कि a kind man greeted them. Okay, a kind man greeted them यानी एक आ, जो दयालु आदमी है उनका अभिवादन किया। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमें क्या कर रहा है कि आइडेंटिफाई the adjective, और मैं हंड्रेड परसेंट आपको लगभग हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहूँगा लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट गारंटी देता हूँ कि यहाँ पे जो आप लोग का बोर्ड एग्जाम दो हज़ार तेईस होगा, ठीक है, उसमें यहाँ पे आप लोग का एडजेक्टिव से ही ज़्यादा चांसेस है कि क्वेश्चन उठाएगा सीधे सीधे। ठीक है, तो a kind man greeted them, इसमें आपको छाटना है, आइडेंटिफाई करना है क्या एडजेक्टिव। तो देखो यहाँ पे एडजेक्टिव क्या होता है, जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है वो एडजेक्टिव होता है, आप सबने पढ़ा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखो अ काइंड मैन, यहाँ मैन नाउन है आदमी, ठीक है, इसकी विशेषता ये काइंड बता रहे कि मैन कैसा है, काइंड है, दयालु है। A kind man greeted greeted them मतलब एक दयालु आदमी उनका अभिवादन किया, इसका अर्थ है। तो यहाँ आदमी क्या है, नाउन है, ठीक है, और इसकी विशेषता बता रहा है ये काइंड शब्द, क्योंकि कह रहा है ना कि वह आदमी है तो कैसा है, दलालु है, सॉरी <laughs> दयालु है, ठीक है। तो मैन की यहाँ विशेषता बता रहा है ये शब्द, तो ये शब्द क्या हो गया आपका, एडजेक्टिव हो गया। तो सिंपल यहाँ पे आपका कई ठे ऑप्शन है, तो यहाँ काइंड आप सीधे सीधे लगा सकते हैं। तो ये आप लोग का फर्स्ट प्रश्न हो गया। चलिए हम लोग सेकंड को सॉल्व कर लेते हैं। सेकंड यहाँ पे आप इधर देख सकते हो, सेकंड यानी वही बी है इसका, पांचवें चौथे प्रश्न का बी, कि he is a worried man. यहाँ पे आप लोग ध्यान देना थोड़ा, काफ़ी मस्त क्वेश्चन है। आइडेंटिफाई the verb, यहाँ पे आप लोग सोच रहे हो कि यहाँ पे तो यार इज भी वर्ब है और वरीड भी वर्ब है, क्योंकि वरी भी वर्ब होता है, ठीक है। आ, आपका सोचना अच्छा है, लेकिन यहाँ पे देखिए आपके दिमाग से थोड़ा खेला गया है। क्या क्वेश्चन है कि he is a worried man. यहाँ पे आपको ध्यान देने की जरूरत ये है कि यहाँ पे इज तो मान लो सीधे सीधे आप लोग का हेल्पिंग वर्ब है, ये तो आप सब लोग जानते हो, लेकिन कितने लोग बोलेंगे कि वरीड मेन वर्ब है, ठीक है। और ऑप्शन में ढूंढेंगे तो he is worried man, ये भी सही है, ये भी सही है। तो फिर लड़के कंफ्यूज होंगे कि ये दोनों ऑप्शन कैसे सही है, चार में से तो एक ही ऑप्शन सही होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये वरीड यहाँ पे आपका मेन ये वर्ब नहीं है, ये वरीड मैन दोनों एक साथ मिलकर ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहे हैं एज अ नाउन की तरह, ठीक है। अब मैंने कैसे कह दिया कि एज अ नाउन की तरह, तो देखो इसके पहले ये आर्टिकल लगा हुआ है और आर्टिकल हमेशा नाउन के लिए ही आता है, यानी कि देखना किसी नाउन के पहले ही आर्टिकल लगा होता है। तो यह ये वरीड मैन ये क्या है, चिंतित आदमी, एक मतलब पूरा अपने आप में एक शब्द एक तरह से बोल सकते हैं, और यह मतलब क्या है, एज अ नाउन की तरह ये यूज हुआ है ये वरीड, न कि वर्ब की तरह। तो यहाँ केवल हेल्पिंग वर्ब यहाँ यूज है, ये मेन वर्ब है ही नहीं इज। तो यहाँ पे इज ये ऑप्शन सही है, ये गलत है, ये आप लोगों का नाउन की तरह यूज हुआ है। इस चीज़ को आप लोग को ध्यान देने की ज़रूरत है। अब आप लोग कहोगे कि तो क्या मतलब आ, आ, जो भी मतलब आर्टिकल होते हैं वो आ, मतलब नाउन से पहले आ, हमेशा यूज होते हैं, ये वर्ब से पहले यूज नहीं होते? तो नहीं यार, देखो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई वर्ब है, अगर वर्ब के पहले आर्टिकल पहले तो आता ही नहीं है। आप सीधे गूगल में सर्च करेंगे कि can we use article before a verb, तो सीधे सीधे आपको गूगल में आंसर मिल जाए कि you can not use. लेकिन यूज कर सकते हो, लेकिन इसके मतलब कई तरीके हैं, कई तरीके हैं इसको यूज करने के। उन तरीकों पे मैं देखो जाना नहीं चाहूँगा क्योंकि आ, मतलब वो आपके लेवल के क्वेश्चन नहीं, वो अब जैसे बड़े लेवल के कंपटीशन टाइप के क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो आप जब कंपटीशन की तैयारी करेंगे तो आप पढ़ेंगे। बाकी यहाँ पे मैं इतना बता देता हूँ, तो अगर किसी वर्ब के पहले आर्टिकल ए या एन यूज हो जाता है तो वह वर्ब एज अ नाउन की तरह ट्रीट होता है। तो यहाँ ये वरीड जो है नाउन है। और ऐसे भी आप यहाँ पे पता लगा सकते हो कि अगर यहाँ वरीड है, ई डी है, ठीक है, तो यहाँ पे इस ये तो पास्ट टेंस हुआ, और अगर पास्ट टेंस हुआ तो यहाँ इज ये क्यों लगा है, इज तो नहीं लगना चाहिए, ये तो मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस का में इज लगता है। तो इस तरह से भी आप लोग मतलब इसको क्लैरिफाई कर सकते हो कि ये आप लोग का वर्ब नहीं है, ठीक है। चलो I hope आप लोग को एकदम अच्छे से हम मेरी चीज़ें हाँ जो भी बताया समझ में आ गया होगा आपके, ठीक है। यहाँ पे देखो शी वाला प्रश्न क्या है, कि the noun form of good is, okay, मतलब जो फॉर्म बोल रहा है, फ्रॉम नहीं है, form, the noun form of good is. देखो गुड क्या है, सबसे पहले गुड, गुड जो है आप लोग का एडजेक्टिव है, क्योंकि जैसे जो विशेषता बताए किसी चीज़ का, तो गुड तो किसी चीज़ की विशेषता बताए, जैसे Ram is a good boy, तो वहाँ बॉय बॉय नाउन है और उसकी विशेषता बताया जा रहा है गुड, ठीक है। तो गुड क्या है, एडजेक्टिव है अपने आप में। अब देखो गुड अगर एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव जो भी शब्द होता है उनका हम लोग एक मतलब कई थे, एक नहीं कई थे रूल होता है कि उसमें कुछ हम लोग सफिक्स जोड़कर उसका हम लोग क्या बनाते हैं, नाउन बनाते हैं। तो सफिक्स कहने का मतलब क्या है, जैसे आप लोग पढ़े होंगे, जैसे आप लोग जैसे आप पढ़ते पढ़े होंगे, जैसे उपसर्ग होता है ना आप लोग का, उपसर्ग मतलब जो किसी शब्द के पहले लगता है, ठीक है, उसको प्रीफिक्स बोलते हैं, और जो किसी शब्द के जो बाद में लगता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सफिक्स। तो यहाँ देखो जब एडजेक्टिव आ जाए, ठीक है, तो कुछ एडजेक्टिव होती हैं, ठीक है, जिसमें एन ई डबल एस लगाकर, ठीक है, उसमें क्या, उसमें एन ई डबल एस लगाकर हम लोग का बनाया जाता है नाउन फॉर्म। तो यहाँ गुड एडजेक्टिव है, इसमें एन ई डबल एस जोड़ दोगे तो वो गुडनेस नाउन फॉर्म हो जाएगा इसका। अब इसका बहुत सारा रूल है, मैं आपको इसको भी डिटेल में आ, मतलब सारी चीज़ें पढ़ा दूंगा धीरे धीरे। बाकी मैं ये जो भी प्रीवियस ईयर पेपर करा रहा हूँ, देखना आपको एग्जाम में इसी में से क्वेश्चन डिटो फंस जाएंगे। तो गुड का नाउन फॉर्म एक तरह से बोल सकते हैं वो गुडनेस होगा ये, ठीक, ये सब गलत है। ये तो गुड, ये बेटर बेस्ट, इसका तो ये डिग्री फॉर्म है, और ये गुड्स ये तो वस्तु, ये तो गलत है, ये गुड्स <laughs> ये अलग ही लिख दिया है, एक शब्द लिख दिया है, ठीक। अब देखो he is suffering fever dot dot क्या भराएगा, ये तो आप सब लोग जानते हो, in at from which sorry with, तो फ्रॉम आप सब लोगों ने वो मतलब छोटे पैसे वो लिखते आ रहे हो छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र इंग्लिश में, तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि he is suffering from fever since last night, ऐसे आप लोगों ने लिखा होगा, तो ये इसमें फ्रॉम सही है, ठीक। चलो ये हम लोग का डी ऑप्शन भी सही हो गया, यानी चौथा ऑप्शन ये हमने इसका ये कर लिया, चौथे क्वेश्चन का भी ऑप्शन सही। पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो पांचवें क्वेश्चन में थोड़ी सी झंझट है, ज़्यादा नहीं। He is helpful to me, change into future indefinite tense, इसको ये जो है सेंटेंस इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में चेंज करना है। तो देखो हेल्पफुल फॉर टू मी, देखो हेल्पफुल टू मी या हेल्पफुल फॉर मी, ये एक फ्रेज है, ठीक है, ये क्या है, एक फ्रेज है। इसको कभी यहाँ हेल्पफुल, यहाँ इसको एज ए वर्ब की तरह आप ट्रीट मत करना, ठीक है, नहीं तो आप यहाँ इज है तो यहाँ पे भी कहोगे I N G रहेगा, ठीक। तो देखो he is helpful to me, यहाँ चेंज इनटू फ्यूचर इंडेफिनिट, हमको इसको फ्यूचर इंडेफिनिट पे चेंज करना है। तो फ्यूचर में आप जानते हो कि will shall सब आता है, तो यहाँ वाज आया है, ये तो पास्ट है, ये हेल्प्स, ये एस लगा है वर्ब में, he helps me, ये भी गलत है, ये तो प्रेजेंट में ऐसा होता है। और यहाँ देखो हैज बीन आया, तो हैज का प्रयोग तो ये भाई किस में होता है, प्रेजेंट में होता है, आप सब लोग जानते हो, तो ये ऑप्शन सही है। लेकिन देखो यहाँ पे आप लोग का he will be helpful to me, यहाँ will be लगाया है तो will be का प्रयोग तो यार आ, मतलब फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस में होता है, आप सब लोग जानते हो, और यहाँ पूछा है फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, तो यहाँ तो थोड़ा ये गड़बड़ मतलब टाइपिंग लग रही है, ठीक है, ये पेपर में, लेकिन चलो बाकी ये तो तीन ठे ऑप्शन आपके साफ गलत है तो ये तो आपको सही होना ही है, तो इसको आप लगा देना ऐसे अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो। तो ये थे आप लोग के, देखिए इसी प्रकार के पांच आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के आ, मतलब प्रश्न इस साल भी आएंगे नए पैटर्न पे। यहाँ हो सकता है कि आप लोग का एक यहाँ पे जैसे ये प्रीपोजिशन का यहाँ क्वेश्चन डाला है तो एक प्रीपोजिशन को हटाकर और इसके जगह पे पंचुएशन से रिलेटेड क्वेश्चन डाल दे, जैसे कोई सेंटेंस उल्टा सीधा दे दे उसको सीधा करने को दे दे, या फिर मतलब प्रीपोजिशन से भी डाल सकते हैं उन लोगों का मन। तो इस प्रकार ग्रामर सेक्शन सी में आपका सेक्शन सी में ग्रामर वाले सेक्शन में कुछ इस प्रकार के पांच ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा। और आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे कैसे पूछेंगे, मैंने पूरा का पूरा जो आ, मतलब नए पैटर्न पे आप लोग का मॉडल पेपर है उसका वीडियो बना रखा है, आप जाकर उसको देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। आ, वीडियो अच्छी लगी तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अपने सारे दोस्तों में अपने सारे दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो चलिए मैं मिलता हूँ इसी प्रकार की आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.